हेलो स्टूडेंट्स, ये हमारे संधि का जो व्यंजन संधि हमने पढ़ी थी उसका सेकेंड पार्ट है। हमने सचुत्व संधि और षटुत्व संधि दो संधियाँ पढ़ ली थी और आज हमारा टॉपिक है जशत्व संधि, जिसका सूत्र होता है झलाम जशोअंते। क्या होता है? झलाम जशोअंते। क्या मतलब होता है इसका कि जो झल प्रत्याहार है वो किसमें चेंज हो जाता है? जश में। झल जो होता है वो जश में चेंज होता है। कैसे? यहाँ देखिए, अगर किसी वर्ण का पहला, दूसरा वर्ग यानी कि क ख ग घ ड़, ये पूरा एक वर्ग होता है क वर्ग, उसके जो वर्ण होते हैं वो पहला दूसरा तीसरे की बात कर रही हूँ। तो पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा वर्ण आ जाए या फिर श, स, स और ह आ जाए तो इनका क्या हो जाता है, इनके स्थान पर इनका तीसरा वर्ण हो जाता है। कौन सा? तीसरा वर्ण हो जाता है। कैसे? जैसे देखिए यहाँ लिखा हुआ है वाक प्लस ईश, ये क है, इधर कोई ना कोई स्वर आएगा, ठीक है, यानी कि वन टू थ्री फोर, पहला दूसरा तीसरा चौथा और श स स आ जाए और उसके बाद में अगर कोई स्वर आ जाता है, कोई आ जाता है स्वर, तो जो है यहाँ पे जितने भी ये पहला हो, दूसरा हो, तीसरा हो, चौथा हो, तो उसका कौन सा, उसी वर्ग का तीसरा वर्ण हो जाएगा। जैसे देखिए वाक प्लस ईश है, यहाँ स्वर है, यहाँ क आ गया पहला वर्ण, तो इस क का, क वर्ग का तीसरा वर्ण कौन सा होगा? ग। तो ये देखिए किसमें चेंज हो गया, ग में चेंज हो गया, तो बन गया वागीश। जैसे देखिए जगदीश, जगत प्लस ईश, यहाँ पे त है, यहाँ पे स्वर आ गया। अब त वर्ग का, त वर्ग का तीसरा वर्ण क्या होता है? द। तो ये जो त है वो द में चेंज हो जाएगा, क्या बन गया? जगदीश। आ गया समझ में। जैसे एक और उदाहरण देती हूँ, अच प्लस अंत, आपने देखा अच प्लस अंत, यहाँ पे च है और यहाँ पे वापस स्वर आ गया, तो वर्ग का पहला वर्ण है ये च। अब च के बाद में क्या करेंगे हम, च का तीसरा वर्ण आ जाएगा, तीसरा वर्ण क्या होता है? ज, तो क्या आ गया? अजंत। वैसे ही सुबंध, दिग्गज, सद्धर्म, अबजित, ये सारे जो हैं उसी के उदाहरण हैं, आप एक बार करके देखिएगा। नेक्स्ट हम आते हैं चतर्व। चतर्व संधि का मतलब होता है खरीच। खरीच का मतलब ये होता है कि यदि किसी वर्ग में क वर्ग हो, च वर्ग हो, ट वर्ग हो, त वर्ग हो या प वर्ग हो, कोई भी हो, उसके द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ वर्ण के बाद वर्ग का प्रथम या द्वितीय वर्ण या श स स आए तो पहले वर्ण का क्या हो जाता है, उसका प्रथम वर्ण हो जाता है। क्या कह रहा है ये, एक बार वापस सुनिए कि मैं बोलूँ कि अगर किसी भी वर्ग का दूसरा, तीसरा या चौथा वर्ण आ जाए, ठीक है, दूसरा, तीसरा या चौथा वर्ण आ जाए और उसके बाद में अगर पहला या दूसरा वर्ण आए या फिर श, स और स ह आ जाए, पहले वर्ग का दूसरा, तीसरा, चौथा वर्ण आए और उसके बाद में कोई किसी का भी पहला या दूसरा वर्ण आ जाए या फिर ये श श स ह आ जाए, तो फिर हम क्या करेंगे, इस दूसरे तीसरे वर्ण को चेंज करके पहले वर्ण में चेंज कर देंगे। देखिए कैसे, सद प्लस कार, ये किसी भी वर्ण का पहला या दूसरा वर्ण है इधर, और इधर क्या है मेरा तीसरा वर्ण, तो पहला दू, तीसरा, दूसरा, तीसरा, चौथा कोई भी आ सकता है। सद प्लस कार, तो क्या बन गया सत्कार, यानी पहला वर्ण हो गया। लब प्लस यते, ये वाला स आया है ल भ, ये कौन सा है हमारा चौथा वर्ण है, तो इस भ को किसमें चेंज कर दूंगी, पहले वर्ण में, क्या हो गया लप्स्यते। इस द तीसरा था, किसमें चेंज किया, पहले वर्ण में।
दिग प्लस पाल किसमें चेंज हो जाएगा? देखिए, जसत्व संधि में था कि इधर स्वर आना चाहिए। क्या आना चाहिए? स्वर आना चाहिए। तो हम इसको तीसरे वर्ण में चेंज कर देते। चतुर्थ संधि का मतलब ये होता है कि यहाँ क्या आना चाहिए हमारा? इधर मेरा दूसरा, तीसरा या चौथा वर्ण कोई भी हो, लेकिन इधर पहला या दूसरा वर्ण ही होना चाहिए, या फिर स, श, स और ह होना चाहिए। तो मैं इसको किसमें करूँगी? पहले वर्ण में चेंज कर दूँगी। तो ये आपको स्यत दिख रहा है, दिग प्लस पाल दिख रहा है तो ये क्या हो जाएगा? दिग्पाल। क्योंकि ये किसी भी वर्ग का कौन सा वर्ण है? पहला वर्ण है, और यहाँ पे तीसरा है तो तीसरा किसमें वापस चेंज हो जाएगा? पहले में। आगे आपको समझ में। नेक्स्ट आती हूँ मैं अनुस्वार संधि। बहुत ही ईजी है, मुँह अनुस्वार। मुँह अनुस्वार का मतलब होता है म को अनुस्वार हो जाता है, और कोई भी मतलब नहीं कि यदि किसी पद के अंत में हलंत वाला म यानी आधा म हो और उसके बाद में कोई व्यंजन आ जाए तो म को हम क्या करेंगे? अनुस्वार करेंगे। कोई व्यंजन आ जाए तो इधर ऐसा म हो और इधर कोई भी व्यंजन हो, कोई भी व्यंजन, तो क्या हो जाएगा मेरा? उसको ऐसे बिंदी हो जाएगी। कैसे? यहाँ देखिए, <clears throat> ये देखिए, हरिम प्लस वंदे क्या हो गया? हरि वंदे। म था बिंदी में लग गया। अहम प्लस गच्छामि, ये म था बिंदी में लग गया। आ गया सबको समझ में। उसके बाद हम आते हैं परस्वर्ण संधि। परस्वर्ण संधि थोड़ी सी अलग है, जैसे हमने पर रूप और पर पूर्व रूप संधि पढ़ी थी, वैसे ही पर स्वर्ण संधि होती है। अनुस्वार से यही पर स्वर्णम। अब ये कह रहा है कि अनुस्वार जो होता है उसका पांचवा वर्ण हो जाता है। कैसे? ये देखिए कि अनुस्वार के बाद कोई भी वर्गीय व्यंजन आए तो अनुस्वार के स्थान पर आग, आने वाले वर्ण का पंचम वर्ण हो जाता है। आपको कुछ भी नहीं करना, ये सूत्र याद करना। इसका मतलब ये होता है, पर स्वर्ण संधि का मतलब ये होता है कि अगर पहले कोई अनुस्वार वाला स्वर है, अनुस्वार वाला कोई भी वर्ण है और उसके बाद में अगर व्यंजन आ जाता है, उसके बाद में अगर कोई व्यंजन आ जाता है तो हम क्या करेंगे, इस अनुस्वार को अगले व्यंजन का जो जिस वर्ग का वो व्यंजन है उसका पांचवा वर्ण बना देंगे। कौन सा? पांचवा वर्ण। जैसे अगर यहाँ पे अ है और यहाँ पे कित लिखा हुआ है, दिख रहा है आपको, इस व्यंजन को ये क का पांचवा वर्ण कौन सा होता है? ड, उसमें चेंज कर देंगे। आया आपको समझ में? जैसे उदाहरण देखिए, संकल्प, जैसे स है यहाँ पे क है तो इस जो मेरा जो अनुस्वार है उसको मैं ड में चेंज करूंगी, उसी वर्ग का पांचवा वर्ण हो जाएगा। जैसे देखिए अ अह अंक प्लस चित, तो ये जो च च का पांचवा वर्ण होता है ना, तो देखिए ण में चेंज हो गया। आ गया आपको समझ में? तो आज के लिए इतना ही। कल हम फिर से नए टॉपिक के साथ में मिलेंगे, आगे की जितनी भी संधि है वो करेंगे। तब तक के लिए बाय।